ये तस्वीरे हैं देश के नए श्रम मंत्री की मनमोहन सरकार में श्रम मंत्री बनाए गए कॉंग्रेसी निता सीसराम ओला की सिर पर नहरू टोपी आखो पर काला चश्मा और रही सही कसर पूरी हो गई सीसराम ओला के स्वागत के दौराद कंधे पर ओढ़ाया गया ये तीन रंगोवाला कॉंग्रेसी स्ट्रॉल यानि डुपट्टा मंत्री जीस मौके पर बालश्रम की बात करते करते अपनी पन्ना की अंगूठी दिखाना नहीं भूले चोटे बच्चू को ये चाय की दुकाल पे फैट्री में और ये जेवरात पड़ाते हैं ये ऐसे अगूठी बगएरा ये पढ़ने बगेरे इनकी गिसाई का काम लेते हैं इनको भी हम देखेंगे कि उन बच्चू के लिए क्या किया दा रहा है सीसराम ओला को इस अंदाज में देखकर कौन कह सकता है कि ये कॉंग्रेस के सबसे बुजर्ग नेताओं में से एक है और इनकी उम्र हो चुकी है च्छी आसी साल च्छी आसी साल के उम्र में मनमोहन सिंग सरकार ने सीसराम ओला को सौपा है देश का श्रम मंत्राले और ये तस्वीरे उसी मौके की है जब वो दिल्ली के श्रम मंत्राले का कारिभार संभालने पहुँचे अपने यानी श्रम मंत्री के दफ्तर लेकिन उनका पहुचना क्या था किश्रम मंत्री का दफ्तर जैसे उनके घर के ड्रॉइंग रूम में बदल गया मंत्री की कुर्सी पर बैठे सीसराम ओला और गोद में उन्होंने मिछा लिया अपने छोटे पोते को उनका बड़ा पोता कुर्सी के दूसरी तरफ आजमा कुर्सी के पीछे परिवार के कई दूसरे सदा से भी खड़े दिखाई दे रहे सीसराम ओला को उनके दफ्तर के अधिकारियों ने नहीं बलकि पोतों ने ही खिलाई मंत्री बनने पर पहली मिछाई और इस तरह से सीसराम ओला ने श्रम मंत्री के पद की एहम जिम्मेदारी संभालने के मौके को बदल दिया घरेलू समाहरों में अब मौका आया मीज्या से बात करने का लेकिन नय श्रम मंत्री महोदे पहले ही दिन अपने श्रम राजबंत्री के सुरेश का नाम भूल गया के सुरेश जी और मभी हूँ इसके बाद जब उन्हें दोबारा श्रम राज मंत्री का नाम लेने की जरूरत पड़ी तो वो फिर भूल गए और के सुरेश को बना दिया के नरेश हमारा सेक्रेटी साब आजाएगा देनेवा से हमारे सब अजिकारियों से बैठ के बात करेंगे अज उनकी आददास के उपर फरक पड़ा है कई ना कई विश्यों के मारे में तार्तम उनका तूटा है ऐसे लोगों को भी मंत्री मंडल में लेकर के परफॉर्मेंस का क्रेटीरिय नहीं मात्र उस वक्ति के आधार पर मैं जाती के वोटों को कैसे हम विनोवर कर सकते हैं इसके आधार पर उनकी मंत्री मंडल का गटिन या विस्तार किया सीसरा मोला ने श्रम मंत्राले में जब पदभार संभाला तो श्रम मंत्राले के सचिव डॉक्टर मृत्यूंजर सारंगी मौजूद नहीं थे ऐसे में मंत्री जी ने कहा कि बिना सचिव की वो काम शुरू कैसे करे गॉर्मेंट की तरफ से ओफीस का एग डिपार्टमेंट का सेकरेटी होता है वो खुद ही नहीं है वो गुटी पर गया हूँ आदनेवा ऐसी सुरुत में हम कुछ कर नहीं सकते देख नहीं सकते कि उनों क्या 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 हूँ पले मंत्री जी ने क्या किया है अब वो क्या है उस सारे को देखके तो मा क्या बढ़े अब आपको बताते हैं कि आकर 86 साल के सीसरा मोला की ऐसी क्या खासियत है कि कॉंग्रेस ने उन्हें कैमिनेट में शामिल कर लिया खुदूनी के मुझ से सुनगे मा अज पहली बार नहीं बढ़ रहा मेरे स्टेट में भी बन तरी रहा हूँ और उन्नीस सो सत्याओन की तेरा फर्वरी सत्रा फर्वरी से मैं लगातार जीत रहा हूँ मैं मेरे दायत्य को निवाने की जुम्मेदारी को ठीक से सबता हूँ यहां भी मैं पांच बार एंपी रहा हूँ आठ बार एमेले रहा हूँ मैं कोई नयार नहीं हूँ, I'm not a new recruit 30 मोला लोगसभा के जिप्टी लीजर भी हैं और राजस्थान के जुन्जुनु इलाके में उनकी पैठ हैसी है कि 1957 से अब तक कोई चुनाव नहीं हा रहे हैं 33 मोला राजस्थान सरकार में कई बार मंत्री रह चुके हैं और केंदर सरकार में भी इससे पहले साल 2004 की कैबिनेट में भी वो श्रम मंत्राले का कारिभार सभाल चुके हैं मैं रहा हूँ मनें मंत्री के पद पर लेवर मंत्री के पद पर कारे क्या है ये एक अच्छा बड़ा डिपार्टमेंट है इसमें जो जो दैसे हैं उनके पूर्ति कराना परफॉर्मेंस क्राइटेरिया होता तो शायद कॉंग्रेस नहीं जब साड़े उनके लगबत चार साल का समय हुआ है पहले उनको उनके अनुभव के आधार पर उनको मंत्री बनाया जाता माना जा रहा है कि कॉंग्रेस ने राजस्थान में होने वाले चुराव को देखते हुए सीजरा मोला को कैबिरिट में शामिल किया है ताकि राजस्थान के जाट मतदादाओं की नाराजगी को कम किया जा सके